Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ BTTH Season5 के 105 की एपिसोड को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, जियन और फैंक्विनर की फाइट हो रही थी और इस फाइट में जियन फैंक्विनर को बहुत बुरी तरीके से पीट रही थी और इस फाइट के दौरान मिस फैंग महसूस करती है अपनी एंशिएंट फिनिक्स ब्लड को और इस वजह से फैंक्विनर अपने स्पेशल टेक्निक की मदद से जियन को स्कैन करने लगती है। तो आप आ गए। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है उसी सीन से जहाँ पर मिस फैंग जियन को स्कैन कर रही होती है और जियन को स्कैन करते हुए मिस फैंग सोचने लगती है इसके पास तो कुछ भी नहीं है, बट ऐसा कैसे हो सकती है, मैंने तो अपनी फीलिंग्स ब्लड को महसूस किया था। तब जियन थोड़ा सा स्माइल करते हुए कहते हैं क्या हुआ मिस फैंग, आपको कुछ मिला? और ये सुन के मिस फैंग बहुत ज्यादा गुस्सा होकर कहती है आखिर तुम हमारे फिनिक्स ब्लड को कहाँ पे छुपा रखा है और तुम ये जल्दी बताओ, नहीं तो हमारे ट्राइब के लोग तुमको मार देगा। और उसके बाद हम देखते हैं फैंग जुंजे को जो मिस फैंग को रोकते हुए कहता है अभी के लिए तुम अपनी लिमिट को क्रॉस मत करो, भले ही तुम्हारी ट्राइब काफी ज्यादा पावरफुल है, अगर तुम जियन को बोली करना नहीं छोड़ा तो मैं भूल जाऊंगा तुम डेमन फिनिक्स ट्राइब से बिलोंग करते हो। और ये बात कहते ही फैंग जुंजे अपनी तुकी को रिलीज कर देता है और फैंग जुंजे की बात सुन के मिस फैंग एक ही बारी में चुप हो जाती है। और इस सिचुएशन का देखते हुए ली जुंजे मिस फैंग से कहता है मुझे लगता है अभी के लिए तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है, तो इस वजह से इस मैटर को यहीं पर ही खत्म कर दो। और इस वजह से मिस फैंग वहाँ से चले जाने लगती है। और उसके बाद जियन मिस फैंग को पुकारते हुए कहता है बैटल शुरू होने के पहले तुमने एक प्रॉमिस किया था, तो क्या तुम इसे अवॉइड कर रही हो, क्योंकि तुम विनलाइटिंग पवेलियन की बेस्ट डिसेबल हो, तो इस वजह से तुम अपनी प्रॉमिस से तो नहीं पीछे हट सकती हो। और ये सुन के मिस फैंग वहाँ पर ही रुक जाती है। और तभी ऊपर में बैठी हुई ऑडियंस भी आपस में बात करने लगते हैं और वो सभी ऑडियंस में इनके विनलाइटिंग पवेलियन और उनके डिसेबल्स के बारे में उल्टा सीधे बातें करने लगते हैं और सभी ऑडियंस की बातें ली जुनजे और मिस फैंग को भी सुनाई देती है। तो इस वजह से मिस फैंग जियन की तरफ थोड़ा सा मुड़कर कहती है आज यहाँ पर जो चीजें हुई है इसके सारी गलती मेरी है और मैंने तुमको गलत समझ लिया और मुझे पता है तुम काफी ज्यादा काइंड हो, तो इस वजह से जियन आपके ऊपर मुझे पूरा भरोसा है, आप मुझे माफ कर दोगे। और ये बोलते ही मिस फैंग वहाँ से चले जाने लगती है और तभी वहाँ पर जो फैंग जुनजे होते हैं वो आगे आने लगता है और फिर वो कहने लगता है इस फाइट का जो रिजल्ट है वो आ चुका है और इस फाइट का विनर है जियान। और ली जुनजे आपने जैसा कि प्रॉमिस किया था तो इस वजह से मूनलाइटिंग पवेलियन और जियान के बीच में जो दुश्मनी है उसको आज यहाँ पर ही खत्म करना चाहिए। और फैंग जुनजे की ये बात सुन के ली जुनजे थोड़ा सा सोच कर कहता है जैसे कि जियान तुम इस फाइट के विनर बन चुका हो, तो इस वजह से मैं अपनी प्रॉमिस को रखने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं तुमको एक बात कहना चाहता हूँ, अगर फ्यूचर में 3000 लाइटनिंग मूवमेंट का टेक्निक दूसरा कोई और सीख लेता है तब मैं तुमको नहीं छोड़ने वाला हूँ और तुमको मेरे हाथों से कोई भी नहीं बचा सकता है और मैं पर्सनली तुमको मारूंगा। और ली जुनजे के मुंह से ये बातें सुन के जियान ली जुनजे के सामने ग्रीट करते हुए कहता है मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ मैं कभी भी उन लाइटनिंग पवेलियन की 3000 लाइटनिंग मूवमेंट की टेक्निक को किसी के साथ शेयर नहीं करूंगा। और उसके बाद फैंग जुनजे थोड़ा सा आगे आकर ली जुनजे से कहता है तो आप बात करें इस कंपटीशन की, तो इस कंपटीशन में उन लाइटनिंग पवेलियन की परफॉर्मेंस काफी ज्यादा अच्छा था, तो इस वजह से मेरा सजेशन है इस कंपटीशन के विनर उन लाइट पवेलियन को ही बनाया जाए। और फैंग जुनजे की ये बातें सुन के ऊपर खड़ा हुआ दोनों पवेलियन के दाउजन भी मान लेता है। उसके बाद सभी लोगों के सामने फैंग जुनजे ग्रीट करते हुए कहता है तो फाइनली यहाँ के सारे मैटर सॉल्व हो गया है, तो इसलिए चलो जियान हम लोग यहाँ से चलते हैं। और ये बोल के फैंग जुंजे अपने दुखी को निकल कर जियान को लेकर यहाँ से चला जाता है। तो उनके पीछे मिस मू और लिंगयान भी चला जाता है। उसके बाद लीजुन और मिस फैंग खड़ा होकर उन लोगों को देख रहा होता है। उसके बाद लीजुन जे मिस फैंग को कहता है कि क्या तुम सच में अपनी ट्राइब की ब्लड एसेंस को सेंस किया था जियान की बॉडी में? और लीजुन जी की ये बातें सुन के मिस मू हमें से सर हिला देती है और फिर वो कहने लगती है, मैं कभी भी गलत नहीं हो सकती हूँ, मगर मुझे एक बात नहीं समझ में आ रही है कि जब मैं जियान को स्कैन कर रही थी तब क्यों मैंने जियान को स्कैन नहीं कर पाई। और ये सुन के लीजुन ने थोड़ा सा सोच कर कहने लगता है, अभी के लिए तुमको ये बातें अपनी ट्राइब के लोगों को बता देना चाहिए, क्योंकि तुम्हारी ट्राइब के लोगों को तो फॉलिंग स्टार पवेलियन भी नहीं रोक पाएगा, क्योंकि हेवनली डेमन फिनिक्स की पावर जो है वो बहुत ज्यादा है और इसके सामना अभी के लिए फॉलिंग स्टार पवेलियन नहीं कर सकता है। और लीजुन के ये बातें सुन के मिस फैंग अपनी हमें से सर हिला देती है और उसके बाद सीन चेंज हो जाती है और फिर हमें जियान को दिखाया जाता है जो फैंग जुंजी के पीछे पीछे जा रहा होता है। अगर कुछ देर आगे जाते ही जियान को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होने लगता है और वहीं पर ही उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो जाता है और ये देखते ही लिंगियन झट से जियान के पास आकर जियान को पकड़ लेता है और उसके बाद फैंग जुंजे भी जियान को देखता है और वो जियान को देखकर कहता है जियान अभी के लिए बहुत ज्यादा इंजर्ड है। तो इस वजह से फैंग जुंजे अपनी आसपास के जगह को देखकर कहता है अभी के लिए मुझे एक अच्छी जगह ढूंढना होगा जहाँ पर हम लोग मिलकर जियान को हील कर पाए। और उसके बाद सीन चेंज हो जाती है और फिर हमें एक पहाड़ की सीन दिखाई जाती है जहाँ पर जियान अपनी क्रॉस लग करके बैठा हुआ था और जियान के सामने फैंग जुंजे मिसमो और लिंगियन खड़ा था और उसके बाद जियान अपनी ग्लेस फ्लैग को बाहर निकल लेता है, मगर फिर भी जियान को बहुत ज्यादा पेन होने लगता है और तभी वो सभी लोग जियान को बहुत ज्यादा ध्यान से देख रहा होता है। मगर तभी लिंगियन फैंग जुंजे से कहने लगता है अभी के लिए जियान को क्या हो गया है, मगर फैंग जुंजे की कुछ कहने से पहले ही जियान अपने डेमन फिनिक्स ब्लड को अपने हाथों में पकड़ लेता है और अभी के लिए इस ब्लड को जियान अपने ग्लेस फ्लेम से कवर करके रखा था और तभी जियान की इस ग्लेस फ्लेम से वहाँ पर बहुत बड़ा ब्लास्ट होती है और तभी इस ब्लास्ट को देखकर फैंग जुंजे समझ जाता है और फिर फैंग जुंजे कहने लगता है ये तो ancient demon phoenix blood essence और जिसे देख के अभी के लिए ये लगता है जियान अपनी ग्लेस फ्लेम के अंदर इस ब्लड एसेंस को छुपा लिया था और तभी वहाँ पर मिसमो इस ब्लड एसेंस को देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है और तभी मिसमो जियान के हाथों में इस ब्लड एसेंस को देखकर कहने लगती है ये तो एक हाई क्वालिटी का डेमन फिनिक्स ब्लड एसेंस है और अभी के लिए इस ब्लड की ब्लड लाइन को देखा जाए तो, तो ये किसी थाउजेंड लेवल की मैजिकल बीस्ट की ब्लड है। और मिसमो की ये बातें सुन के फैंग जुंजे कहने लगता है ये तो बहुत अच्छी बात हुई अभी के लिए उन लोगों ने जियान को नहीं पकड़ पाया और अभी के लिए उन लोगों को पता चल जाते उनके क्लान की एक थाउजेंड लेवल की मैजिकल बीस्ट की ब्लड एसेंस है और ये अभी के लिए जियान के पास तो उसके ट्राइब के लोग अभी के लिए बहुत ज्यादा पागल हो जाते हैं और तभी जियान के लिए एक बहुत ही बड़ा मुसीबत खड़ी हो जाती है। और उसके बाद फैंग जुन मिसमो और लिंगियान की तरफ देखकर कहने लगता है तो एक बात याद रखना अभी के लिए ये बातें किसी के कानों में नहीं जाना चाहिए। तभी लिंगियान फैंग जुन से कहने लगता है मुझे अभी के लिए ये समझ में नहीं आ रहा है जियान इससे अभी के लिए क्यों नहीं बाहर निकलते हैं और वो क्यों इतना ज्यादा पेन झेल रहा है। और ये सुन के फैंग जुन कहता है अभी के लिए जो एंशियंट ब्लड है वो जियान की बॉडी में से मार्च हो चुका है और जियान तब बचने के लिए अपनी हेवनली फ्लेम से इसको मार्च कर दिया था और इस ट्रिक की मदद से जियान तो तब बच गया था और उसके हाई हेवनली फ्लेम की टेम्परेचर की वजह से वो पूरी जियान की बॉडी के अंदर फैल चुका है और इस वजह से जियान को अभी के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है और इस वजह से जियन को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा है उसकी एनर्जी सप्रेस करने में और ऐसा करना जियन के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। मगर तभी जियन कहने लगता है मैं तुमको सप्रेस करके ही रहूंगा और मैं तुमको रिफाइन भी कर लूंगा, मगर उससे पहले मुझे तुमको क्लीन करना होगा और इस वजह से सारे ब्लड को एक जगह पे इकट्ठा करना होगा और इस वजह से जियन सारे ब्लड को अपनी ग्लेस फ्लेम की मदद से एक जगह पे इकट्ठा कर लेता है और उसके बाद वो अपनी बॉडी के अंदर ही एक मैजिकल कढ़ाई को बना लेता है। अगर ऐसा करना जियन के लिए बहुत ज्यादा आसान तो नहीं था क्योंकि वो जो ब्लड था वो बहुत ज्यादा एग्रेसिव था और इस वजह से वो ब्लड जाके सीधा जियन के डीएनए पर ही हमला कर रहा था और उसके बाद जियन भी अपना हेवनली फ्लेम की पावर और भी ज्यादा बढ़ा देता है और उसके बाद जियन इस ब्लड एसेंस को रिफाइन करने लगता है और जैसे ही वो ब्लड एसेंस रिफाइन होता है तब वहाँ से बहुत ज्यादा एनर्जी बाहर निकलने लगती है और उसके बाद वो एनर्जी पूरी जियन की बॉडी में फैलने लगती है और तभी जियन इस एनर्जी को फील करके काफी ज्यादा खुश हो जाता है और वो अपने मन ही मन कहने लगता है अगर मैं इस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता हूँ तो जो मेरा स्ट्रेंथ है वो काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर जो एनर्जी है वो बहुत ज्यादा है और वो बहुत ही पावरफुल है। मगर तभी उस मैजिकल कढ़ाई में से काफी ज्यादा एनर्जी एक साथ बाहर निकलने लगता है और तभी जियन ये देख के कहने लगता है अगर मैं इसको एब्जॉर्ब करना चाहूँ तो मैं अनस्टेबल भी हो सकता हूँ। और तभी जियन को देख के फैंग जुन कहने लगता है अभी के लिए ये लड़का इसको एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहा है और वो भी अकेले। और तभी मिसमो कहती है एंशिएंट ब्लड एसेंस को एब्जॉर्ब करना काफी ज्यादा मुश्किल है, मगर एक बात तो माननी पड़ेगी अगर इसे कोई एब्जॉर्ब कर लेता है तो इसके साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा कमाल का है और अगर कोई इसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा तो उसका बॉडी फट जाएगा। और ये सुन के लिंगियन थोड़ा सा एटीट्यूड में कहता है अभी के लिए ये ब्लड तो थोड़ा सा ही है तो इसे जियन बहुत अच्छे से हैंडल कर लेगा और, और फिर भी अगर जियन नहीं कर पाए तो हम लोग को इससे मदद कर देंगे। और ये सुन के मिसमो कहने लगती है बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि एंशिएंट ब्लड एसेंस के अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी है और अगर जियन इसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है तो और अगर हम लोग इसे एक्सटर्नल फोर्स की मदद से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे तो ये जियन की बॉडी के लिए काफी ज्यादा हार्मफुल हो सकता है। और ये सुन के लिंगियन काफी ज्यादा डर जाता है। तब फैंग जुनजी कहने लगता है तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है और अभी के लिए जियन के पास कोई दूसरा ऑप्शन होगा। और उसके बाद फैंग जुनजी लिंगियन और मिसमो को ऑर्डर देते हैं बाहर जाने के लिए और उसके बाद मिसमो और लिंगियन उस पहाड़ से बाहर निकल आता है और एक फॉर्मेशन की मदद से उस पहाड़ के ऊपर एक शील्ड बना देता है और तभी भी जियन उस ब्लड को रिफाइन कर रहा होता है और उसकी जो एनर्जी है वो अभी के लिए जियन की बॉडी के अंदर घूम रही होती है और इस एंशिएंट ब्लड एसेंस को रिफाइन करने की प्रोसेस काफी ज्यादा डिफिकल्ट है और इस वजह से जियन बहुत ज्यादा जोर जोर से धारने लगता है और इस वजह से वहाँ पे काफी ज्यादा वेव निकलने लगते हैं। और ये देख के फैंग जुनजी बहुत ज्यादा हैरान होकर कहने लगता है क्या जियन अभी के लिए इस एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है। और तभी जियन की हालत और भी ज्यादा खराब होने लगती है और जियन इस एंशिएंट ब्लड एसेंस को ठीक से कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और वो बहुत ज्यादा पावरफुल होने की वजह से जियन के हाथों में से निकल चुका था और इस वजह से जियन के सारे बॉडी में पूरा रेड कलर की क्रैक्स आ जाता है। और कुछ देर बाद वो एंशिएंट ब्लड एसेंस की एनर्जी जियान की नाक मुँह कान से बाहर निकलने लगता है और ये देख के फैंग जुन अपने दुखी को बाहर निकल लेता है और वो कहने लगता है, अभी के लिए जियान तुमको ये पता होना चाहिए था इसके अंदर कितना ज़्यादा रिस्क है, मगर तुम ज़्यादा टेंशन मत लो, मैं तुम्हारा कुछ भी नहीं होने दूँगा। और उसके बाद फैंग जुन जियान की मदद करने के लिए जाने लगता है, मगर तभी अचानक से फैंग जुन जियान को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि जियान की बॉडी में से निकल चुका था जियान का बोन विंग। उसके बाद जियान की वो बोन विंग सारे एनर्जी को एब्जॉर्ब करने लगता है और वहीं पे फैंग जुन भी इस बोन विंग्स को देख के काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और उसके बाद जियान की हालत भी धीरे धीरे सही होने लगता है और उसके बॉडी में जो क्रैक्स थे वो भी धीरे धीरे सही होने लगता है। मगर फिर भी एंशियंट ब्लड एसेंस की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जियान के बोन विंग्स भी इसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे और इस वजह से जियान बहुत ही ज़ोर से दहाड़ने लगता है और इस वजह से वो एनर्जी जियान के बोन विंग्स से निकल के सीधा बिस्मो की फॉर्मेशन को तोड़ते हुए आसमानों की तरफ़ जाने लगता है। और इसी के साथ इस एपिसोड की फास्ट पार्ट यहीं पर ही खत्म करते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी तो एक लाइक करना, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।